तो अभी क्या हुआ है कि मैं अपनी रिकॉर्डिंग करने को जस्ट बैठा ही था, तो एक आदमी ने कम से कम मुझे 20-25 कॉल कर लिए। मैं फिर भी मैंने उसकी तरफ ध्यान नहीं दिया, लेकिन क्या हुआ कि फ़ोन जो है वो म्यूट पर है, लेकिन फिर भी वाइब्रेशन की साउंड आती है रिकॉर्डिंग में। तो उन भाई साहब को मैंने फ़ोन उठाया और कहा कि आप मुझे बाद में फ़ोन करना, लेकिन भाई साहब को तो अभी बात करनी थी। तो इस तरह की जब परिस्थितियाँ बन जाती हैं, जब ऐसे लोग समझते नहीं हैं, तो फिर क्या करना चाहिए वो भी आप सुन लीजिए। तो देखिए अभी जो है ये सब्जेक्ट मुझे नया मिला है, इसने मुझे दो बार फ़ोन किया है और अब मैं इस पर जो है अपना काला कलवा मंत्र भेज रहा हूँ।
सर मेरा एक मिनट तो सुन लीजिए, आप खाली जो मोहिनी मंत्र बता रहे थे आपको खाली आप बात कर लो सर।
तो आप देखिए ऐसे लोगों पर अगर मैं ये मंत्र भेजता हूँ तो देखिए किस तरह के असर होते हैं।
हम बिहार से नहीं बोल रहे, हावड़ा से बोल रहे हैं।
तो इसके साथ क्या होता है वो तो मैं आपको बता नहीं पाऊँगा, लेकिन एक सब्जेक्ट मिला है तो इस पर जो है वो मैं मंत्र लगाकर आपको दिखा देता हूँ कि कैसे लगाते हैं, चाहे वो फ़ोन पर हो चाहे कहीं पर भी हो, उस पर इस तरह से मंत्र लगाइएगा।
सर नहीं बता सर हम बिहार से नहीं बोले, हावड़ा से बोल रहे सर।
काला कलवा चौसठ वीर, मेरा कलवा भागा तीर, जहाँ को भेजू वहाँ को जावे, मांस मुझे को छोकी आवे, अपना मारा आप ही खावे, चलतवान मारू वाही की छाती, इतना काम मेरा ना करे तो तुझे तेरी माँ का दूध हराम।
आप खाली एक।
अब यहाँ पे क्या होता है कि हम कलवा को आदेश देते हैं कि करना क्या है। तो अब इसका वैसे इतना बड़ा दोष भी नहीं है क्योंकि इसकी समझ ही इतनी है, तो मैं इस पर वो प्रयोग नहीं करूँगा, अभी मैं इसे जाने दूँगा। लेकिन इस तरह से आप काला कलवा को जो है प्रयोग में ला सकते हैं। अगर मैं इस पर काला कलवा अभी छोड़ दूँ तो इसकी ज़िंदगी नरक हो जाए, लेकिन किसी पर भी इस तरह की क्रिया नहीं करनी चाहिए। आपको सामने वाले को देखना चाहिए कि उसका जो है लेवल क्या है। अब जैसे ये क्या है क्या नहीं चीज़ ये समझ नहीं पा रहा है, लेकिन इसको हमें देखना होगा पहले, उसके बाद जो है हमें मंत्र छोड़ना होता है। तो ऐसे लोगों को माफ़ कीजिएगा, इतना समय ख़राब करने के लिए आपके आपके पास इतना समय नहीं होना चाहिए कि आप अपना समय ऐसे लोगों पर ख़राब करें। मेरी कभी भी ये मंशा नहीं रही कि मैं किसी को डराऊं, अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करूं, लेकिन कभी-कभी लोग जो हैं वो इस तरह की मानसिकता वाले आ जाते हैं जो कि आपका कहा हुआ मानते नहीं। अगर आप किसी को गुरु मानते हैं तो एक समय ऐसा भी था जब लोग अपने हाथ उंगलियां काट कर रख देते थे, और आजकल ऐसा होता है कि फ़ोन पर अगर कह दिया गया है कि थोड़ी देर बाद कॉल कीजिए तो उनसे सब्र नहीं होता। तो बताइए ऐसे शिष्य किस काम के होंगे? इस तरह की जो मानसिकता है वो कहाँ तक ठीक है?
अगर आप किसी को फ़ोन कर रहे हैं, वो आपको कह रहा है कि एक घंटे में कॉल कर लीजिए, दो घंटे में कॉल कर लीजिए, या फिर कल कॉल कर लीजिए, तो आपको समझना चाहिए। अगर कोई धीर पुरुष होगा तो उसको समझेगा और उसको अपने आचरण में भी लाएगा। लेकिन मेरे पास दिन में कम से कम एक हज़ार, दो हज़ार फ़ोन आ जाते हैं। उनमें से कुछ ऐसे भी आ जाते हैं जिनको समझ ही नहीं है कि फ़ोन एटिकेट्स क्या होते हैं, किस तरह से बात की जाती है। अगर सामने वाला आपको कह रहा है कि आप कल फ़ोन कीजिए, तो उसके बाद आपको दोबारा फ़ोन नहीं करना चाहिए। लेकिन क्योंकि पूरी दुनिया भर से लोग आते हैं, तो इस तरह का स्पैम आना, इस तरह के लोग मुझसे बात करें, ये होना स्वाभाविक है, इसको मैं ज़्यादा तवज्जो नहीं देता। लेकिन फिर भी यदि आप किसी से फ़ोन पर बात करें तो अगर वो फ़ोन उठाकर एक बार कह दे कि आप अभी फ़ोन नहीं, थोड़ी देर बाद कॉल कीजिएगा, तो आपको थोड़ा वेट करना चाहिए। तो ये तो कॉमन सेंस है, कुछ लोगों में नहीं होती है। होता क्या है कि लोग बहुत पुराना जो हमारा साहित्य था वो भूल गए हैं, क्योंकि वहाँ पर एक आदर सत्कार होता था। आजकल के लोग अपने आप को ही तीस मार खां समझते हैं। पढ़ाई लिखाई कुछ इनसे होती नहीं है और उसके बाद जो है बस ऐसी हॉलीवुड बॉलीवुड की पिक्चरें देखकर अपने आप को तीस मार खां समझने लग जाते हैं। तो बहुत सटीक वाक्य कहा गया है, बहुत पहले कहा गया है, विद्या ददाति विनयम, विनयम ददाति पात्रताम। अर्थात जो विद्या है उससे विनय आता है। तो जो भी पढ़े लिखे लोग होते हैं थोड़े बहुत, उनमें एक आचरण करने की समझ आती है कि किस तरह से व्यवहार किया जाता है, किस तरह से किसी से बात की जाती है, जो कि आजकल के बच्चों को स्कूलों में नहीं सिखाया जा रहा। मैं देखता हूँ कि बड़ी-बड़ी सेलिब्रिटीज़ के बच्चे किस कोई ड्रग्स में पकड़ा जा रहा है, कोई किसी में पकड़ा जा रहा है, ड्रेसिंग सेंस नहीं है। तो ये सब होता क्यों है? ये सब कुछ विद्या से ही आता है। सिर्फ बुकें पढ़ लेना, डिग्रियाँ ले लेना, ये काफ़ी नहीं है। आपको उस विद्या को अपने आचरण में भी लाना पड़ेगा। अगर आपका व्यवहार ठीक है तो ये दुनिया जो है वो आपके अनुकूल रहेगी। बहुत पहले कबीरदास जी से किसी ने पूछा था कि गुरुदेव कोई वशीकरण का मंत्र दीजिए। तो गुरु तो उस शिष्य को कबीरदास जी कहते हैं, तुलसी मीठे वचन से सुख उपजत चहु और, वशीकरण एक मंत्र है परिहरु बचन कठोर। अर्थात तुलसीदास जी कहते हैं कि मीठे वचन सब और सुख फैलाते हैं, किसी को भी वश में कर लेते हैं। ये बहुत बड़ा महत्वपूर्ण मंत्र है, इसलिए मानव को कठोर वचन छोड़कर मीठे वचन बोलने का प्रयास करना चाहिए। तो बहुत ही सटीक कहा गया था उस जमाने में, सोचिए तो कैसी मानसिकता रही होगी हमारे संतों की। तो इस तरह की सोच रखिए, थोड़ा सा अपने आप को डेवलप कीजिए। आप भारतवर्ष में रहते हैं और इसमें इस तरह की मानसिकता वाले लोग रहें, ये अच्छी बात नहीं। थोड़ा सा अपने आचरणों में सुधार लाइए और इसके बाद जो है ये दुनिया जो है ये स्वतः ही आपकी रंग में रंग डाल देगी। रंग में भंग नहीं, रंग में भंग मत डाल देना किसी के। आप ऐसे होने चाहिए कि अगर आप किसी की लाइफ में जाते हैं या आपको कोई देखता है तो उसको ऐसा लगना चाहिए कि एक शुभ चिंतक या फिर एक शुभ मुहूर्त या फिर कुछ ऐसा शुभ आदमी है कि ये एक बार इस तरफ आ गया तो मेरा काम बन जाएगा या मेरे बिगड़े हुए काम संवर जाएंगे। ऐसी लालसा होनी चाहिए लोगों को। एक अशुभ, एक ओमन बन के आप मत जाइएगा कि लोग देख कर ही कहें अरे इसका मुंह देख लिया आज तो सारा काम खराब होगा। तो सबसे आपका व्यवहार जो है वो सबसे अच्छा होना चाहिए। चाहे आपके पास डिग्री हो या ना हो, आपने ताड़पत्री पढ़ी हो या ना हो, आपके पास पंडित की डिग्री हो या ना हो, लेकिन एक जो व्यवहार है उसमें आपके शालीनता होनी चाहिए। सबसे ऊपर जो है व्यवहार को रखिए, उसके बाद बाकी जो चीज़ें हैं वो अपने आप एक लय में आ जाएंगी। तो इतना बड़ा वीडियो बनाने का बस यही मकसद था कि आप अपने आचरण में थोड़ा सा बदलाव लाएं। कहीं पर झुकना, कहीं पर उठना, ये सब एक बैलेंस करके चलना होता है। या फिर आप एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट की कोई क्लास ले लीजिए, उसमें आपको ये सब सिखा देंगे। तो बस मेरा कहने का मतलब ये है कि आज का जो vashikaran mantra है वो ये है, इसको आप अपने आचरण में लाइए। धन्यवाद।